दोस्तों, अगर आपके रिलेशन में या फ्रेंड सर्कल में या फिर कोई आपका जानकार व्यक्ति है जो कि किसी भी तरीके से विकलांग है तो उसका viklang certificate कैसे बनवाएँ ताकि उसे सरकारी लाभ मिल सके, तो आज की वीडियो में यही सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको किसी भी ब्राउज़र पे आना है और सर्च बॉक्स में टाइप करना है UDID। इतना सर्च करने के बाद आपको जो सबसे पहले लिंक आ रही है, यहाँ पर आपको सिंपली जो UDID की पहली लिंक आ रही है यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो यूनिक डिसेबिलिटी की ऑफिशियल पेज है वो आपके सामने खुलकर आ जाएगा। ये खुलकर आने के बाद यहाँ पर सिंपली आपको अप्लाई now पर क्लिक कर देना है। अगर पहले से आप कर रखे हैं ट्रैक एप्लीकेशन अपना कर सकते हैं। फिलहाल मैं नया बनाने वाला हूँ, तो यहाँ पर फिर यहाँ सबसे पहले आपको बेसिक बेसिक डिटेल्स अपना फिल करना रहेगा, जैसे कि आपका नाम, फादर नेम, मदर नेम, ऐसा डिटेल आपको फिल कर लेना। चलिए मैं फिल करके दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले अपना नाम फिल कर लेना है और अगर आप हिंदी में लिख पा रहे हैं तो लिख दीजिए, अदरवाइज़ ये ज़रूरी नहीं है। उसके बाद यहाँ से फादर नेम, उसके बाद mother name, mother name fill करने के बाद आपको सिंपली आपका मोबाइल नंबर, जो भी आपका आधार से लिंक है या वही डालिए, ज़्यादा बेहतर रहेगा आपसे लिंक मोबाइल नंबर जो है। उसके बाद आपको mail ID, mail ID optional है, ज़रूरी नहीं है, आपके पास है तो फिल कर सकते हैं, अदरवाइज़ कोई ज़रूरी नहीं है। और आज के युग में तो जिसके पास भी एंड्रॉयड फ़ोन है सबके पास होते हैं। ये फिल करने के बाद आपको date date of birth fill कर लेना है। उसके बाद अपना कैटेगरी जनरल ओबीसी जो भी है ये फिल करने के बाद सिंपली आपको यहाँ से अपना फादर का डिटेल्स ले लेना है या मदर का जो भी है आपकी। अगर इनकेस आपके फादर नहीं है तो यहाँ से मदर का भी डिटेल ले सकते हैं। उनके बाद यहाँ पर उनका कॉन्टैक्ट नंबर डाल देना है। कॉन्टैक्ट नंबर डालने के बाद अब यहाँ दो चीज़ आपको अपलोड करने को मांग रहा है, आपका फ़ोटो और यहाँ पर सिग्नेचर। अगर आप अंगूठा लगाते हैं तो अंगूठा का भी अपना थंब इम्प्रेशन आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर फ़ोटो का देख लेते हैं। फ़ोटो में आपका जो फ़ोटो होगा वो पाँच के बी से सौ के बी के बीच में होना चाहिए और ये जे पी जी और पी एन जी साइज़ में होना चाहिए। तो ये अपलोड करने के बाद आपको जो आपका सिग्नेचर अपलोड का मांग रहा है ये तीन के बी से लेके तीस के बी में होना चाहिए और ये केवल J P G, J J E P G और जे पी जी और पी एन जी ये तीन साइज़ में आपका मांग रहा है। यहाँ पर दोनों चीज़ अपलोड कर देना है। चलिए अपलोड करके देख लेते हैं। यहाँ से मैंने पहले फ़ोटो अपलोड कर लिया। फ़ोटो अपलोड करने के बाद ये मेरा फ़ोटो सेम साइज़ का था इसलिए अपलोड हो गया। उसके बाद यहाँ से अपना सिग्नेचर अपलोड कर लेना। उसके बाद यहाँ पर ऑफिशियल डिटेल्स जैसे कि आपका पर्सनल इनकम जो भी है इनकम अपना सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद हाई हाईएस्ट क्वालिफिकेशन कितना पढ़े लिखे हैं आप ज़्यादा से ज़्यादा वो इसमें फिल कर लेना है। उसके बाद यहाँ एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट में जो भी हैं आप सेलेक्ट कर लीजिए।
यहाँ पर मैं डिप्लोमा कर रखा हूँ या पोस्ट ग्रेजुएट, इसमें जो भी है आपका, मेरा हाई सेकेंडरी मैंने डाल दिया क्योंकि इससे ज़्यादा डालने की ज़रूरत ना है। उसके बाद यहाँ से प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी में यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट कर लेना है और आधार कार्ड इसमें अपलोड भी करना है। अपलोड करने के बाद यहाँ से आधार नंबर फिल कर लेना है। उसके बाद यहाँ नेक्स्ट करके नेक्स्ट ऑप्शन पे आएंगे तो यहाँ देखेंगे एड्रेस का ऑप्शन मांग रहा है, तो यहाँ से एड्रेस अपना फिल कर लेना है। सबसे पहले यहाँ पर डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करेंगे, proof of address, Aadhaar card मैंने ले लिया। उसके बाद यहाँ आधार कार्ड को अपलोड कर देना है। आधार कार्ड अपलोड करने के बाद यहाँ से अपना पूरा एड्रेस जो भी है आधार कार्ड पे मेंशन वो सारा यहाँ पर फिल कर लेना है। अगर आपके आधार कार्ड पे पूरा एड्रेस नहीं मेंशन है तो आप ऐसे ही भी भर सकते हैं जो भी आपका एड्रेस है। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना एड्रेस फिल कर लेता हूँ। यहाँ पर जो भी आपके आधार कार्ड में है वो टाइप कर देना है पूरी तरीके से। उसके बाद आपका जो स्टेट है स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। स्टेट के बाद आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। डिस्ट्रिक्ट के बाद यहाँ से सब डिस्ट्रिक्ट, उसके बाद यहाँ से आपका विलेज, जो भी आपका विलेज है ये सेलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली पिन डाल देना है। पिन डालने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर डिसेबिलिटी टाइप पे आपको देख लेना है, जिस तरीके से आप डिसेबल्ड हैं वो यहाँ पर सबसे पहले ब्लाइंडनेस है, इसमें हड्डी की बीमारी है, तो यानी जितनी भी बीमारी है आप उस हिसाब से देख लीजिए। अगर नहीं समझ आ रहा तो गूगल पे सर्च कर सकते हैं। तो मैंने लोकोमोटर कर लिया है, हड्डी की बीमारी का था, कोई हाथ वाथ टूटा हुआ था इनका, तो उस केस में मैंने लोकोमोटर कर लिया है। अब यहाँ पर डिसेबिलिटी ड्यू टू ये कब से है, एक्सीडेंट हुआ था या बचपन से है, जो भी है वो सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद यहाँ से डिसेबिलिटी बाय बर्थ, अगर आपका बचपन से है तो बचपन से, अगर नहीं तो नो करके कब से है ये प्रॉब्लम वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से disability certificate आपके पास है या नहीं, अगर है तो यस, अदरवाइज नो कर देना है। और इसके बाद हॉस्पिटल वाले सेक्शन पे आ जाना है। यहाँ से अगर आपका ट्रीटमेंट जो है अस्पताल में हुआ था वो सेम सेम आपके स्टेट में तो नो, अगर बाहर हुआ तो, तो यस करके आपको उस स्टेट का नाम चूज़ कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपका कैप्चा फिल करके एग्री करके सबमिट कर देना है। जैसे सबमिट करेंगे आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब यहाँ से आपको मैं एक बारी रिव्यू करके चेक कर लेना है कि यहाँ पर कोई इशू तो नहीं है, कोई गलती तो आपने नहीं कर दिया है। ये सारा सब कुछ आपको सही तरीके से देख लेना है। मैं ये डेमो के तौर पे बता रहा हूँ कि बनवाना है नहीं इनको, ये सिर्फ चेक किया जा रहा है आपको बताने के लिए। तो यहाँ से पूरी तरीके से मैं आपको फिल करके दिखा दे रहा हूँ। यहाँ सब कुछ आपको जहाँ पर डाउट लगे आप कमेंट में बता सकते हैं कि यहाँ पर आपको डाउट लग रहा है। फिलहाल मैंने सारा मेंशन कर रखा है कि कहाँ पर क्या फिल करना है। उसके बाद ये सारा चेक करने के बाद आपको एडिट एप्लीकेशन, अगर कहीं गलती आ रही है तो एडिट एप्लीकेशन करके वहाँ से आपको सही कर लेना है।
ये मेरे मदर नेम में स्पेलिंग मिसमैच मिसमैच था, इसलिए मैं इसको एडिट कर ले रहा हूँ। ये एडिट करने के बाद आपको फाइनल सबमिट पे जाना है और यहाँ से सबमिट करना है पहले कैप्चा डाल के, क्योंकि जितने बार आप एडिट करेंगे कैप्चा मांगेगा। अब यहाँ से फ़ोटो का इशू आ रहा है, दोबारा से आपको फ़ोटो अपलोड करनी रहेगी। यहाँ सारे डॉक्यूमेंट जो कि जहाँ जहाँ आपने आधार कार्ड अपलोड कर रखा है वो सब जगह आधार कार्ड अपलोड करना रहेगा। जैसे आपने पहले कर रखा था सेम वैसे ही सबको अपलोड कर लेना है जेपीजी में। अपलोड करने के बाद आपको नीचे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट करेंगे यहाँ पर आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। अभी चलिए पहले अभी सबमिट करके दिखा दे रहे हैं आपको। ये संतुष्टि के लिए कई बार चेक किया जाता है, चेक करने से बाद में कोई इशू नहीं होता, इसलिए आप बेहतर तरीके से अपना चेक कर लें ताकि आपको कोई इशू बाद में ना हो कि आपने फॉर्म गलत भर दिया फिर से भरना पड़े। तो इस सबसे बचने के लिए आप सही से डिटेल चेक करके ही भरें। सारा डिटेल चेक करने के बाद अगर आपको सही लगता है कि सब कुछ आपका ओके है तो सिंपली आपको फाइनल सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे आपको एक इनरोलमेंट नंबर जनरेट होकर आ जाएगा। चलिए करके दिखा दे रहे हैं आपको। ये मेरा फाइनल सबमिट हो चुका है और यहाँ थैंक यू फॉर रजिस्ट्रेशन, ये रजिस्ट्रेशन का हो गया, मेरा जो एप्लीकेशन नंबर था वो सब कुछ हो गया। यहाँ से डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म कर लेना है और डाउनलोड रिसीप्ट कर लेना है। इतना करने के बाद आपको अपने ज़िला के अस्पताल या सीएमओ ऑफिस जाके वहाँ से अपनी जांच करवा लेनी है। अगर जांच में आप सही पाए जाते हैं तो आप जितने परसेंट आपको बीमारी है उस हिसाब से आपका UDID card बन जाएगा। तो आशा करता हूँ ये जानकारी अच्छी लगी।